Hello Students, Welcome to the Hindi Grammar Class आज हम पढ़ेंगे about सर्वनाम सर्वनाम इंग्लिश में होता है प्रोनाउन तो यहाँ हमें सबसे पहले सर्वनाम की परिभाशा दी है जिसको पढ़ेंगे और समझेंगे कि सर्वनाम क्या होता है सर्वनाम यानि प्रोनाउन जिन शब्दों का प्रियोग संग्या के स्थान पर किया जाता है तो पिश्टी ग्लास में आपको मैंने संग्या के बारे में बतायता है कि संग्या क्या होती है यानि किसी का भी नाम बस्तू का हो या वैक्ती का हो या स्थान का तो उसे संग्या कहते हैं तो ऐसे शब्द जो क्या है संग्या के स्थान पर प्रियोग की जाते हैं उन्हें हम सर्वना कहते हैं या फिर हम यह बोल सकते हैं कि संग्या के स्थान पर प्रियोग तोने वाले शब्द जो भी होते हैं वो सारी क्या कहलाते हैं? सर्वनाम जैसे कि मैं यानि आप अपना नाम लिए बगएर अपनी जगा क्या बोलो? मैं या किसी मित्र का नाम लेने के बज़ाए से बोलो तुम यह है वे उसका मेरा आदी तो यह सारे जो शब्द हैं यह क्या है? सर्वनाम शब्द है यह संग्या के स्थान पर लगाए जाते हैं यानि किसी के नाम को हटा कर उसकी जगा हम यह लगाते हैं उसकी कुछ एक्जामपल दिये हैं जैसे की दिया है निमले किस वाक्यों को दिहान से पढ़िए पहला है गोपाल एक अच्छा लड़का है एक वाक्य है गोपाल एक अच्छा लड़का है फिर दूसरा वाक्य है गोपाल प्रती दिन नहाता है गोपाल प्राते काल घुमने जाता है गोपाल विद्धा ले जाता है तो यहां आप देख सकते हैं चार वाक्य दिए हैं आपको इसमें बार-बार क्या आया है गोपाल यानि ये जो वाक्य है सारे गोपाल के बार में कि गोपाल अच्छा लड़का है गोपाल नहाता है गोपाल प्रातर गुमने जाता है गोपाल विद्धा ले जाता है जो कि क्या पढ़ने में अच्छा नही हमने उसका संग्या का यूज कर लिया उसके नाम का उसके बार हमने गोपाल की जगा क्या लगा दिया वह प्रति दिन नहाता है यहां पे था गोपाल प्रति दिन नहाता है तो यहां हमने इसकी गोपाल के नाम की जगा क्या लगा दिया वह है यानि संग्या किसी का भी नाम सं तो वेह प्रतिदिन नहाता है, वेह प्रातेकाल घुले जाता है, वेह विद्ध्य लेग चाता है तो इस तरीके से हमने संग्या को हटाकर जो भी सर्वनाम शब्द हैं उसका यूज करते हैं, उन्हें सर्वनाम कहते हैं यहाँ पर इन चार वाके में गोपाल एक संग्या है इसके स्थान पर जो हमने शब्द लगाया है वहे शब्द का जो प्रियोग किया जाता है अतेवे सर्वनाम है यानि जो वहें शब्द यूज किया है वो एक सर्वनाम शब्द है यहां हमें सर्वनाम की प्रकार दिये है यानि English में मोलेंगी सको काईंस ओफ प्रो नावं सर्वनाम निनलिकस साथ प्रकार के होते हैं लेकिन आपकी गक्षा में केवल अभी शेय प्रकार के वरन्न किया है यानि हबी हम साथ नहीं पढ़ेंगे केवल छे प्रकार को समझेंगे छे कौन कौन से प्रकार होते हैं अभी आपकी क्लास के साब से ये साथ माँ प्रकार आपकी ताम में नहीं है तो सबसे पहला है हमारा पुरुष वाचक सरुना दूसरा है निश्यवाचक सर्वनाब तीसरा है अनिश्यवाचक सर्वनाब चोता है संबंदवाचक सर्वनाब पाच्वा है पिश्णवाचक सर्वनाब और छट्वा है निश्वाचक सर्वनाब और सात्वा है संकेदवाचक सर्वनाब इसमें से हम केवल 6 प्रकार को पढ़ेंगे तो ये संग्या सर्वनाम के प्रकार होते हैं ये अलग अलग प्रकार है सर्वनाम के